नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग civil और Criminal कानून का अंतर समझने का कोशिश करेंगे। हम लोगों ने कई बार ये दोनों शब्द सुने हैं, civil कानून और Criminal कानून। तो ये बेसिक बात है कि हमको ये स्पष्ट होना चाहिए कि किस कानून की बात हो रही है, क्योंकि दोनों कानूनों में बहुत बड़ा अंतर होता है। civil कानून को जहाँ हिंदी में दीवानी कानून कहा जाता है, उसी प्रकार Criminal कानून को फौजदारी यानी उर्दू में फौजदारी और हिंदी में आपराधिक कानून कहा जाता है। तो मुख्यतः कानून दो भागों में बटे होते हैं, एक civil कानून और एक होते हैं Criminal कानून। आइए समझते हैं दोनों में अंतर, the difference between criminal and civil laws. तो आज का टॉपिक है आपराधिक और दीवानी विधि में अंतर। तो सबसे पहले इन दोनों टर्म्स को समझने की कोशिश करते हैं कि दीवानी कानून क्या होता है और आपराधिक कानून क्या होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं दीवानी कानून की, जिसे हम civil laws बोलते हैं। नाम से स्पष्ट है civil, इसमें अपराध नामक कोई तत्व नहीं है, यानी इसमें कोई व्यक्ति, कोई अपराध नहीं हुआ है। और दीवानी कानून को हम ये कह सकते हैं कि ऐसे डिस्प्यूट यानी ऐसे डिस्प्यूट यानी ऐसे विवाद यानी ऐसे झगड़े, ऐसे विवाद जो दो इंडिविजुअल लोगों के बीच में हुआ हो या किसी ऑर्गेनाइजेशन और किसी व्यक्ति के बीच में हुआ हो। तो किसी ऑर्गेनाइजेशन, जैसे मान लीजिए कि आप किसी कंपनी में काम करते हैं, उस कंपनी ने आपको सैलरी नहीं दी, तो एक तरफ ऑर्गेनाइजेशन हो गया कंपनी और एक तरफ आप हो गए, तो आप दोनों के बीच का डिस्प्यूट। तो एक ऑर्गेनाइजेशन और किसी व्यक्ति के बीच का विवाद हो या किसी व्यक्ति व्यक्ति के बीच का विवाद हो। मान लीजिए आपके मित्र ने आपसे आ, कुछ लोन लिया था, कुछ उधार लिए थे कि दो महीने में मैं चुका दूंगा और दो महीने बाद वो नहीं चुका रहा है, आ, आपको आपके उधार लिए हुए पैसे नहीं दे रहा है, तो it is dispute between two person, तो ये दो इंडिविजुअल के बीच का डिस्प्यूट हो गया। तो इस प्रकार कोई ऐसा विवाद, ऐसा मतभेद जो किसी संगठन के साथ हो या किसी व्यक्ति व्यक्ति के बीच में हो, और ये विवाद किससे संबंधित होना चाहिए, ये प्रॉपर्टी से संबंधित होना चाहिए, यानी संपत्ति से संबंधित कोई विवाद है, या मॉनेटरी मैटर है, मॉनेटरी का मतलब हो गया धन से संबंधित रुपए पैसे का विवाद है। सपोज आपने कोई गुड्स दिए, आपने किसी को सामान दिया और उसने आपको पेमेंट नहीं दिया, या मान लीजिए आपने किसी से गुड्स लिए और वो गुड्स खराब निकल गए, तो ये भी, ये सारे विवाद civil प्रकृति के विवाद है। राइट्स यानी कुछ अधिकार के मामले में आपका अधिकार है किसी संपत्ति में, मान लीजिए बंटवारे में आप परिवार के सदस्य हो और आपका एक हिस्सा है और वो हिस्सा आपको नहीं दिया जा रहा है, मतलब आप परिवार के सदस्य हैं उसके बावजूद भी बंटवारे में आपको अंश नहीं दिया जा रहा है, तो ये राइट्स यानी अधिकार संबंधित प्रश्न हो गया। तो यहाँ पर लैंडलॉर्ड टेनेंट का डिस्प्यूट है, लैंडलॉर्ड टेनेंट यानी लैंडलॉर्ड यानी उसका अधिकार है उस प्रॉपर्टी पर, या टेनेंट जो है उसने किराया दे दिया है तो आप एडवांस मनी जो अर्नेस्ट मनी है वो लेने का उसका अधिकार है। तो अधिकार से संबंधित यदि मामले होते हैं या कॉम्पनसेशन किसी प्रकार का मुआवजा यानी क्षतिपूर्ति प्रतिकर के मामले होते हैं, तो ये सब लेबर laws हो गया, फैमिली मैटर्स हो गए, इंडस्ट्रियल मैटर हो गए, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के मैटर हो गए, एकोमोडेशन कंट्रोल के अंदर टेनेंट लैंडलॉर्ड के मामले हो गए, लीज के मामले हो गए, प्रॉपर्टी से संबंधित मॉर्गेज मॉर्गेजी के मामले हो गए, लेसर लेसी के मामले हो गए, डोनर डोनी के मामले हो गए, सेलर बायर के मामले हो गए, राइट्स के मामले हो गए। तो ये सारे मामले यानी इलेक्शन डिस्प्यूट्स भी इसी में आ जाते हैं, यानी चुनाव के जो निर्वाचन के मामले हैं वो भी civil मामले हो जाते हैं। सर्विस के मामले, सर्विस मतलब कोई व्यक्ति सर्विस में उसके प्रमोशन का मामला है, उसके डिमोशन का मामला है, उसके सस्पेंशन का मामला है, ये सारे मामले civil मामले कहलाते हैं। क्योंकि इसमें जो डिस्प्यूट है वो डिस्प्यूट या तो प्रॉपर्टी को लेकर है, मनी को लेकर है, राइट्स को लेकर है, कॉम्पनसेशन को लेकर है, यानी प्रतिकर को लेकर है। तो यहाँ तक आपको स्पष्ट हो गया होगा, दीवानी कानून एक प्रकार के संपत्ति, लेन देन, मॉनेटरी कॉम्पनसेशन से संबंधित मामले होते हैं। डाइवोर्स के मुकदमे हो गए, बच्चे की कस्टडी का मुकदमा हो गया, ये सब जो हैं इसको क्या कहा जाएगा, दीवानी मुकदमे। अब आप, अब हम समझते हैं फौजदारी मामले क्या होते हैं। फौजदारी को हम आपराधिक कानून भी कहते हैं। So now we are going to understand the criminal laws. Criminal laws is also called फौजदारी कानून। फौजदारी जैसे हम उर्दू शब्द है और हिंदी में इसको आपराधिक कानून कहा जाता है। तो फौजदारी कानून कौन से होते हैं? ये ऑफेंसेस से कनेक्टेड होते हैं। These are related with offence. Offence को हम सामान्य भाषा में क्राइम कहते हैं, यानी अपराध। अपराध से संबंधित जितने भी कानून होते हैं वो Criminal होते हैं। अब अपराध से संबंधित बहुत सारे बातें हैं, जैसे आप लोगों ने भ्रष्टाचार सुना है, भ्रष्टाचार एक अपराध है, भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम। आर्म्स हथियार लेके घूमना, आर्म्स एक्ट, तो उसके लिए आर्म्स एक्ट बना हुआ है। आईपीसी हमारे देश का भारतीय दंड संहिता बना ही अपराधों के लिए है। तो अपराधों से संबंधित कानून जो होते हैं वो Criminal कानून कहलाते हैं। अपराध और ये जो होते हैं ये सोसाइटी के खिलाफ होते हैं। अभी हम लोगों ने civil के लिए पढ़ा था, ये व्यक्ति विशेष या संगठन विशेष के खिलाफ होते हैं, लेकिन ये जो होते हैं Criminal कानून ये समाज के खिलाफ माने जाते हैं। They are considered offence against society. यदि एक व्यक्ति ने मर्डर किया है तो वो उस परिवार की हानि नहीं है। यदि किसी व्यक्ति ने हत्या की है तो उसकी परिवार की हानि तो है ही सही, साथ ही साथ पूरे समाज की हानि है। It is offence against state, इसीलिए इसको राज्य के खिलाफ अपराध माना जाता है। तो समाज के खिलाफ होते हैं, जैसे उदाहरण के तौर पर किसी व्यक्ति ने मर्डर किया, हत्या की, चोरी कर दी, ये भी Criminal लॉ में आ गया। रॉबरी, यदि किसी व्यक्ति ने लूट करी तो ये भी Criminal लॉ में आ गया। फ्रॉड, किसी व्यक्ति किसी व्यक्ति ने चीटिंग करी है, धोखाधड़ी की है, तो these all comes under the category of criminal laws. तो सबसे पहले तो हम लोगों ने कोशिश करी इन दोनों टर्म्स को समझने की, civil कानून क्या होते हैं और Criminal कानून क्या होते हैं। आइए अब हम दोनों में अंतर स्पष्ट करते हैं, दोनों में अंतर आपको समझ में आ जाएगा। So we are starting criminal laws and civil laws and criminal laws में डिफरेंस। सबसे पहला आप ध्यान रखें, civil लॉ जो होता है it is initiated by the aggrieved person, यानी civil लॉ कौन प्रारंभ करता है, इनिशिएट का मतलब प्रारंभ करना। तो civil कानून वह व्यक्ति प्रारंभ करता है जिसके अधिकारों का उल्लंघन हुआ है, जिस व्यक्ति को रुपए लेना है। जैसे मान लीजिए कि ए ने बी को पाँच हज़ार रुपये उधार दिए और बी ने उसको वापस नहीं दिए, तो यहाँ पर एग्रीव्ड पर्सन कौन है, एग्रीव्ड मतलब जो पीड़ित व्यक्ति वो ए है, तो यहाँ पर कार्रवाई ए द्वारा प्रारंभ की जाएगी। पति पत्नी आपस में दोनों का विवाद हुआ, अगर पत्नी को पति बहुत टॉर्चर करता है तो डाइवोर्स के लिए पिटीशन कौन फाइल करेगा? ए फाइल, मतलब पत्नी फाइल करेगी। तो जो एग्रीव्ड व्यक्ति होता है वो केस दायर करता है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि civil में जो व्यक्ति प्रभावित हो रहा है, जो विक्टिम है, वह व्यक्ति केस फाइल करता है। लेकिन Criminal में केस फाइल होता है फ्रॉम the government, क्योंकि जो आपने अपराध किया है, किसी व्यक्ति ने भी अपराध किया है तो वो अपराध गवर्नमेंट के खिलाफ माना जाता है, वो सोसाइटी के खिलाफ है। तो प्रोसीडिंग स्टार्ट कौन करेगा? स्टेट करेगा। तभी आपने देखा मुकदमे जो दर्ज होते हैं वो कैसे होते हैं? थाने वाइज होते हैं। जैसे पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज होती है और उस पुलिस स्टेशन वर्सेस अपराधी का नाम रहता है, फरियादी का नाम नहीं लिखा रहता है। तो दोनों केसेस में एक तरफ स्टेट लिखा हुआ है, MP state versus so and so, union of India versus so and so, मतलब स्टेट के खिलाफ अपराध माना जाता है। तो Criminal जो मामले होते हैं उसमें गवर्नमेंट पार्टी हो जाती है। यहाँ केस लगाने वाला व्यक्ति जो civil मामले में केस लगाता है उसको इंग्लिश में प्लेंटिफ कहा जाता है। प्लेंटिफ को वादी बोलते हैं, वाद ला, लाने वाला व्यक्ति वादी। तो जो व्यक्ति न्यायालय के सामने वाद ला रहा है वो व्यक्ति वादी हो गया, तो उसको प्लेंटिफ कहा जाता है। लेकिन यहाँ जो व्यक्ति वाद लाया है वो तो स्टेट लाई है, लेकिन स्टेट के पास कौन, किस व्यक्ति ने एफआईआर दर्ज कराई थी वो व्यक्ति कंप्लेनेंट कहलाता है। कंप्लेनेंट को हम फरियादी भी बोलते हैं। तो फरियादी व्यक्ति यहाँ पर केस लेकर आता है। मान लीजिए किसी व्यक्ति के खिलाफ धोखाधड़ी हुई है तो वो धोखाधड़ी जिस व्यक्ति के खिलाफ हुई है वो व्यक्ति शिकायत लेकर जाता है, तो वो जो फरियाद लेकर जाता है, शिकायत लेकर जाता है, वो कंप्लेनेंट कहलाता है। तीसरा डिफरेंस देखिए, फाइल बिफोर कोर्ट। ये इंटरेस्टिंग बात है कि जो civil मामले होते हैं वो सीधे कोर्ट में फाइल होते हैं, मतलब न्यायालय में फाइल होते हैं। यानी civil यानी दीवानी मुकदमे यदि फाइल करने हैं तो आपको न्यायालय में जाना पड़ेगा, सीधे न्यायालय में फाइल होंगे डायरेक्टली। लेकिन ये Criminal मामले डायरेक्टली न्यायालय में फाइल ना होकर सबसे पहले आपको पुलिस में रिपोर्ट करनी पड़ती है, एफआईआर दर्ज होती है। पुलिस में जब एफआईआर दर्ज होती है तो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन करती है। इन्वेस्टिगेशन मतलब पुलिस स्टार्ट्स इन्वेस्टिगेशन, अन्वेषण प्रारंभ करती है, साक्ष्य कलेक्ट करती है, कलेक्शन ऑफ the evidences होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। फिर पुलिस चालान पेश करती है न्यायालय के सामने, यानी बीच में पुलिस आ गई। Criminal मामले में बीच में पुलिस है, लेकिन civil मामलों में सीधे आप कोर्ट में जा सकते हैं। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्रोटेक्ट राइट्स। ये जो civil कानून होते हैं ये व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा करना इसका उद्देश्य होता है। The main object of the civil laws is to protect the rights of the people, यानी लोगों के अधिकारों की रक्षा करना ये civil कानून का मुख्य उद्देश्य होता है। लेकिन Criminal कानून का उद्देश्य कुछ और होता है। Criminal कानून का उद्देश्य होता है टू पनिश the offender. जो व्यक्ति सामाजिक व्यवस्था को तोड़ता है, जो व्यक्ति सामाजिक व्यवस्था में, शांति व्यवस्था में अपराध करता है, अपराध करने वाले व्यक्ति को पनिश करना ये Criminal कानून का उद्देश्य होता है। तो Criminal कानून का उद्देश्य अपराधियों को दंड देना होता है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये कॉम्पनसेशन देता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, civil कानून प्रतिकर, मुआवजा, क्षतिपूर्ति ये देता है, लेकिन ये जो है ये तो प्रतिकर, मुआवजा, क्षतिपूर्ति नहीं देगा। Criminal कानून तो सीधे कारावास, मृत्युदंड, कुर्की, जुर्माना, ये तो दंडित करेगा। तो ये कारावास दे सकता है, जेल जाने की नौबत आ सकती है, फाइन यानी अर्थदंड देता है। तो इस प्रकार से civil और Criminal कानून का अंतर है। और एक और, एक और डिफरेंस देखें कि civil कानून में जिस व्यक्ति के खिलाफ अपराध जिस व्यक्ति के खिलाफ केस लाया गया है वो व्यक्ति प्रतिवादी कहलाता है, डिफेंडेंट। तो सिविल कानून में जो प्लेंटिफ, जिस जो व्यक्ति केस लाता है वो किसके खिलाफ लाता है, सामने वाली जो अपोनेंट पार्टी होती है, जो विरोधी पक्ष होता है, उसे डिफेंडेंट कहते हैं। डिफेंडेंट को हिंदी में प्रतिवादी कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर जिस व्यक्ति के खिलाफ हमने शिकायत दर्ज कराई है वो व्यक्ति अक्यूज्ड होता है। अक्यूज्ड का मतलब होता है आरोपी, यानी जो सामने वाला व्यक्ति है वो आरोपी हो जाता है। तो यहाँ पार्टीज़ के नाम होते हैं प्लेंटिफ, डिफेंडेंट, यहाँ पर पार्टी के नाम होते हैं complainant and accused. So it is difference between civil and criminal laws. I hope you enjoyed this lecture. Kindly subscribe my channel Law Easy. Thank you so much.